नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? बहुत से बच्चों के मेरे पास पर्सनली मैसेजेस आए और कुछ बच्चों ने मुझे पर्सनली कॉल भी किया। उनकी प्रॉब्लम थी कोर्स की वैलिडिटी को लेकर के। वो चाहते थे कि सर कोर्स की वैलिडिटी को बढ़ाया जाए, क्योंकि कोर्स बहुत लेंदी है और आप जो पढ़ा रहे हैं उस हिसाब से तो कोर्स और भी ज़्यादा लेंदी हो रहा है और एक कोर्स तो है नहीं, मतलब एक सब्जेक्ट तो है नहीं, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। ये ऑप्शनल तो बहुत बाद की सीढ़ी है, इससे पहले ना जाने कितनी सीढ़ियाँ हमको चढ़नी पड़ेंगी तब हम ऑप्शनल तक पहुँचेंगे। तो और फिर आपका तो सर टारगेट है, दो चार उन्होंने मुझे मस्के भी लगाए कि सर आपका तो टारगेट है, आप कम फीस में बच्चों को पढ़ाते हैं, तो फिर अब आप मतलब एक साल पूरा हो जाएगा, फिर नेक्स्ट ईयर हमको फिर से पेमेंट करना पड़ेगा, तो प्लीज़ सर देखिए इस कोर्स की वैलिडिटी को बढ़ाइए। और एक साल में तो सर तैयारी होती नहीं है यूपीएससी की, कितना भी अच्छे से अच्छा बना रहो, कितनी भी मेहनत कर लो, फिर भी एक साल में तो कुछ होने से रहा नहीं। कम से कम पूरी मेहनत से पढ़ेंगे तब भी हमको दो साल तो लगने ही लगने हैं तैयारी के लिए। तो मैंने फिर अपनी टीम से बात की भाई कि भाई ये ऐप के अंदर जब कोर्स की वैलिडिटी को फिक्स कर देते हैं तो क्या उसे चेंज कर सकते हैं। तो आप लोगों के लिए अच्छी खबर ये है कि उसको चेंज किया जा सकता है और चेंज कर सकते हैं तो फिर मैं तो पूरी तरह से तैयार हूँ, कोई इशू नहीं है। आपकी कोर्स की जो वैलिडिटी है वो एक साल की है, उसको बढ़ा करके हम लोग सीधे दो साल के लिए कर रहे हैं। इससे अच्छा और कुछ नहीं कर सकता मैं। आप बिल्कुल अच्छे से पढ़िए, डिटेल में पढ़िए, बिंदास होकर के पढ़िए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से पढ़िए एक एक चीज़, क्योंकि मेरा जो फोकस है वो उन बच्चों पर भी है जो नॉन agriculture के हैं। इस कोर्स के अंदर बहुत सारे बच्चे हैं जो आपके नॉन agriculture बैकग्राउंड के हैं, तो उन पर भी मुझे फोकस करना है, जीरो से लेकर के हीरो तक <laughs> और एक एक चीज़ ए बी सी डी पढ़नी है, तो मेहनत तो लगेगी। तो कोर्स की जो वैलिडिटी है वो एक साल से सीधे दो साल की कर दी जाएगी कुछ समय बाद, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कोर्स की वैलिडिटी को लेकर के, अच्छे से पढ़िए। Thank you.